नमस्कार साथियों, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड। साथियों, मैं आशा करता हूँ आप सभी लोग बिल्कुल स्वस्थ होंगे। जैसा कि आप सभी लोगों को जानकारी है, उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के अंतर्गत 27 फ़रवरी 2023 से परीक्षा प्रारंभ हो गई है। यानी आज की डेट से शीतकालीन सत्र के बैक, मेन व इम्प्रूवमेंट परीक्षा प्रारंभ हो गई है ऑल सेमेस्टर कोर्स की, साथ ही में विंटर सेशन जिन भी अभ्यर्थियों का एनुअल कोर्स है। इसी क्रम में उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय का परीक्षा पेपर पैटर्न आपका दिसंबर 2022 सेशन का किस तरीके से रखा गया है विश्वविद्यालय के अंतर्गत, आज की वीडियो के अंतर्गत डिस्कशन करने वाले हैं। So all you have to do this, channel पर नए हैं तो सब्सक्राइब बटन को आप सभी लोगों को जरूर प्रेस करना है, साथ में पास में नोटिफिकेशन बेल आइकन को अभी आप सभी लोगों को जरूर हिट करना है। चलिए बढ़ते हैं वीडियो में आगे एंड डिस्कशन करते हैं।
So before starting to this video, I would like to clear some instruction. This video is based on my personal experience and personal thought. So अगर आपको कहीं पे भी पॉइंट्स मिसमैच लगते हैं या इश्यूज लगते हैं तो आपसे मैं पहले ही माफ़ी मांगना चाहूँगा। ऑल राइट, तो मेरे पास जो क्वेश्चन पेपर रिसीव हुआ है B S O two zero one Instagram के माध्यम से रिसीव हुआ है। कैंडिडेट का नेम है जसन, उनके माध्यम से। सो अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो thank you so much Jasan, आपके माध्यम से uh, मैं वीडियो क्रिएट कर पा रहा हूँ, आपके uh, माध्यम से मुझे क्वेश्चन पेपर ये रिसीव हुआ है। B S O two zero one उनका सेकंड ईयर का एग्जामिनेशन है। Alright, social control and changes के अंतर्गत, सामाजिक नियंत्रण और परिवर्तन सब्जेक्ट के अंतर्गत B A second year examination उन्होंने अटैम्प्ट करा। ऑलराइट, और मार्क्स अगर क्वेश्चन पेपर पैटर्न की बात करूँ फर्स्ट ईयर में, अगर जैसे जशन कैंडिडेट है उनका फर्स्ट ईयर का जो पैटर्न था एटी मार्क्स का था एंड असाइनमेंट ट्वेंटी मार्क्स के हेल्ड हुए थे। ऑलराइट, एंड uh, अगर अभी उन्होंने सेकेंड ईयर एग्जामिनेशन अटैम्प्ट करा जिसमें कि उनका जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है सेवेंटी मार्क्स का उनको देखने को मिला और उन्होंने ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट करे थे थर्टी मार्क्स के। आपके पास पेपर पैटर्न दिया गया है, टू आवर्स का आपका एग्जामिनेशन हुआ, वेरी गुड। यहाँ पर दिया गया है कि यह प्रश्न पत्र सत्तर अंकों का है जो कि दो सेक्शन में डिवाइड किया गया है, सेक्शन ए क व सेक्शन बी ख, और प्रत्येक खंड में दिए गए विस्तृत निर्देशों के अनुसार ही प्रश्नों को हल करना है। सेक्शन ए के अकॉर्डिंग माने तो इसमें सेक्शन ए में कंटेन करता है five long answer type question of ninety marks each. Learner are required to answer any two question only. यानी जो आपका सेक्शन ए के अकॉर्डिंग क्वेश्चन बना है उसमें आपके टोटल कितने क्वेश्चन हैं, लॉन्ग आंसर में पाँच क्वेश्चन हैं और जिसमें से कि आपको दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं। ईच वन ऑफ क्वेश्चन आपका उन्नीस मार्क्स का है और इस तरीके से अगर आप दो क्वेश्चन अटैम्प्ट करेंगे सेक्शन ए से तो आपके अड़तीस मार्क्स बनेंगे। ऑल राइट, सो क्वेश्चन आप देख सकते हैं लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन है। आपके पास टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, आप, आपके पास पांच क्वेश्चन है लॉन्ग आंसर में जिसमें से कि आपको एनी टू अटैम्प्ट करने हैं। सेक्शन बी की बात करूं उससे पहले इंस्टाग्राम आईडी मेंशन किया गया है, आप फॉलो कर सकते हैं, अपने क्वेश्चन कर सकते हैं। सेक्शन बी के अंतर्गत खंड ख में शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है जिसमें से कि आपको इसमें आठ शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है जिसमें से कि आपको चार क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं और इसमें बताया गया है कि आपका एक क्वेश्चन आठ मार्क्स का है, ठीक है। तो इस तरीके से चार क्वेश्चन जो आपके हैं वो आपके अगर जो आप अटैम्प्ट करेंगे थर्टी टू मार्क्स इस तरीके से बनेंगे। आप section A and section B का टोटल करेंगे सेवेंटी टोटल आपका पूर्णांक होगा क्वेश्चन पेपर पैटर्न का। सो, आप क्वेश्चन चेकआउट कर सकते हैं। इस तरीके से क्वेश्चन पेपर आपके पास रिसीव हुआ है। देखिए इसमें थर्ड क्वेश्चन है, फोर्थ क्वेश्चन है, फिफ्थ क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन है, सेवन्थ, एट्थ। इसमें से कि आपको एनी फोर क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं जो कि ईच वन ऑफ क्वेश्चन आपका आठ मार्क्स का होगा। इस तरीके से आपके थर्टी टू का पूर्णांक बनेगा सेक्शन बी के अकॉर्डिंग। ऑल राइट, आप जिन भी अभ्यर्थियों के सेवेंटी मार्क्स क्वेश्चन आए हैं यानी कि उनका पूर्णांक है, तो that means कि विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो करंट पैटर्न है वो ही इम्प्लीमेंट किया गया है। अब मैं बात करूंगा इससे प्रीवियस वाला। नेक्स्ट जो मैं आपके साथ शेयर करूंगा ये प्रीवियस पैटर्न था सितंबर 2021 में जिन भी अभ्यर्थियों ने अपना बीए कोर्स में एनुअल कोर्स के अंतर्गत या अपने बीकॉम में इनरोल करा होगा, तो आप लोगों को याद होगा सितंबर 2021 में अगर आपने इनरोल करा था और इसकी जो परीक्षा हुई थी अगस्त सितंबर 2022 में आयोजित किया गया था। ऑल राइट, अगस्त सितंबर 2022 में अगर आपने परीक्षा में पार्टिसिपेट किया तो इसका जो रिजल्ट है वो कब आउट हुआ, दिसंबर के अंतर्गत, नवंबर दिसंबर 2022 में इसका रिजल्ट आउट होता है। तो उस टाइम पीरियड पर भी एक अभ्यर्थी अपना एग्जामिनेशन या एक अभ्यर्थी नहीं बोलूँगा, उत्तराखण्ड मुक्त विश्वविद्यालय के अंतर्गत more than ninety thousand plus student enrolled हैं अभी करंटली में। तो नाइन्टी थाउजेंड में अगर बीए कोर्स के अंतर्गत जैसे जितने स्टूडेंट इनरोल्ड हैं उसका जो डेटा है उसमें उतने अभ्यर्थियों ने एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट करा। उसके बाद जब वो अगस्त सितंबर में एग्जामिनेशन में पार्टिसिपेट करते हैं उनके पास जो क्वेश्चन पेपर रिसीव होता है 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर रिसीव होता है, ठीक है। 80 मार्क्स का आपने क्वेश्चन पेपर देखने को मिलता है आपको, और आपने असाइनमेंट ऑलरेडी 30 मार्क्स के सबमिट करे हुए थे। असाइनमेंट आपने 30 मार्क्स के सबमिट करे हुए थे। आपके पास जो क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा, इवन आप चेकआउट कर सकते हैं जुलाई 2022 को ओल्ड क्वेश्चन पेपर पैटर्न, आपको उसमें 80 मार्क्स का पूर्णांक ही देखने को मिलेगा। और जब आपका रिजल्ट डिक्लेयर होता है नवंबर दिसंबर 2022 के अंतर्गत, तो आपका जो एग्जामिनेशन का रिजल्ट आता है वो टोटल मार्क्स आपको 70 का देखने को मिलता है। ऑलराइट, अगर आप 80 प्लस 30 करोगे इक्वल टू 110 हो रहा है, लेकिन विश्वविद्यालय के अंतर्गत आपका रिजल्ट में एडजस्टमेंट किया जाता है। और जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि सेमेस्टर कोर्स में आपका थर्टी मार्क्स का असाइनमेंट ही होगा, इस तरीके से सेवेंटी मार्क्स का आपका थ्योरी बनेगा। ऑलराइट, तो इसमें क्या होता है कि आपका रिजल्ट एडजस्ट किया जाता है सेवेंटी मार्क्स के अकॉर्डिंग, बट ये किस तरीके से विश्वविद्यालय के अंतर्गत रिजल्ट डिक्लेयर किया गया, मार्क्स किस तरीके से दिए गए। अगर आपका 80 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर था तो आपके जो टोटल मार्क्स है वो 70 में किस तरीके से एडजस्टमेंट किया गया, इसकी कोई भी क्लियरिफिकेशन नहीं मिलती है, ना ही कोई स्टूडेंट इसके रिगार्डिंग में अपने क्वेश्चन रेज करता है। ऑलराइट, आप जस्ट आप लोगों को रिजल्ट प्रोवाइड करवा दिया जाता है और कोई भी स्टूडेंट इस बारे में ध्यान नहीं देता है और आप चीज़ों को स्किप करते हुए चले जाते हैं।
देखिए, ये आपका जुलाई यानी जून 2022 का एक सैम्पल पेपर है जिसका पूर्णांक 80 मार्क्स का है। ऑलराइट, और अगर मैंने अभी जो आपको रिजल्ट दिखाया था उसमें 70 मार्क्स का आपका रिजल्ट शो करेगा। ऑलराइट, तो मे बी आई थिंक हो सकता है, जैसे आप लोगों को याद होगा कि प्रिंटिंग में आप सभी लोग जानते हैं, चाहे आपका study self study learning material हो, चाहे आपका क्वेश्चन पेपर प्रिंटिंग के संबंध में हो, तो मे बी शायद ये पेपर आप लोग चेकआउट करेंगे उस टाइम पीरियड पर क्या सीन रहा, मुझे इसके बारे में डिस्कशन फिलहाल नहीं करना है। 80 मार्क्स का जो क्वेश्चन पेपर था, और अभी फ़िलहाल मैं ये कहना चाहूँगा जो फर्स्ट ईयर वाले स्टूडेंट हैं उनका जो क्वेश्चन पेपर पैटर्न है, आपका जो करंट पैटर्न फॉलो हो रहा है नए प्रोस्पेक्टस के अकॉर्डिंग 70 मार्क्स का यूजी में, बीए बीकॉम में 70 मार्क्स का थ्योरी का क्वेश्चन पेपर आ रहा है, 30 मार्क्स के आपके ऑनलाइन असाइनमेंट सबमिट हुए हैं। अभी यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग डिपार्टमेंट वाइज स्टूडेंट इनरोल्ड हैं, एक स्टूडेंट का कोर्स अलग है, सिलेबस अलग है, तो आप करंट वाला जो प्रोस्पेक्टस चल रहा है जुलाई 2022 का यूजी पीजी सर्टिफिकेट डिप्लोमा, उसे ही फॉलो करें, उसके अकॉर्डिंग ही आपका क्वेश्चन पेपर बना है। जैसे आपका अगर साइंस स्ट्रीम से है बीएससी में तो 35 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर आपको देखने को मिलेगा, 15 का आपका असाइनमेंट हुआ है, 50 का प्रैक्टिकल है। एंड अगर जैसे आपका यूजी है तो यूजी में आपका फर्स्ट ईयर जैसे बीए है एनुअल कोर्स के अंतर्गत आपका रन हो रहा है, तो 70 मार्क्स का आपको क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा और 30 मार्क्स के आप सभी लोग जानते हैं कि असाइनमेंट आपने सबमिट करे हैं। ऑल राइट, अब मैं बात करूंगा इसी तरीके से आपका बीकॉम फर्स्ट ईयर का B C M one zero one and जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं B C M one zero one B com first year में भी थर्ड शिफ्ट में एग्जामिनेशन आयोजित किए गए बीकॉम प्रोग्राम के अंतर्गत। ऑर्गेनाइजेशन एंड मैनेजमेंट एक अभ्यर्थी का सब्जेक्ट है, विक्रम नाम से, उनके माध्यम से भी मुझे क्वेश्चन पेपर शेयर किया गया। थैंक यू विक्रम। अगर आप वीडियो देख रहे हैं तो सेक्शन ए के अकॉर्डिंग बात करें वो ही है सेम कि 19 मार्क्स का आपका टोटल सेक्शन ए से दो क्वेश्चन पूछे गए थे। इस तरीके से सेक्शन ए आपका 38 मार्क्स का कवर कर रहा है। आप क्वेश्चन चेकआउट कर सकते हैं। टोटल आपके पांच क्वेश्चन पूछे गए थे सेक्शन ए से, जिसमें से कि आपको अटैम्प्ट करने थे दो क्वेश्चन 19 मार्क्स के। इस तरीके से 38 मार्क्स का सेक्शन ए से कवर करता है। सेक्शन बी की बात करें, सेक्शन बी में आपका आठ क्वेश्चन थे शॉर्ट आंसर, आपको किसी भी चार क्वेश्चन को अटैम्प्ट करना है। तो इस तरीके से देख सकते हैं आप लोग यूजी के अंतर्गत यही कोर्स पैटर्न फॉलो हो रहा है। आपका एनुअल कोर्स है अगर, ऑलराइट, एनुअल कोर्स में बीए बीकॉम है तो सो एनुअल कोर्स में अगर आप लोग इनरोल्ड हैं बीए बीकॉम के अंतर्गत तो आपकी जो आगामी परीक्षाएं हैं वो इसी तरीके से आपको देखने को मिलेंगी। ऑल राइट, आपको इसके अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर करना है। 38 मार्क्स का सेक्शन ए से और 32 मार्क्स का सेक्शन बी से। नेक्स्ट, बाकी मैं सभी स्टूडेंट को यही सजेस्ट करूंगा कि आप अपने जिस भी कोर्स में इनरोल्ड हैं, यहाँ पर प्रोस्पेक्टस दिया गया, लिंक इन डिस्क्रिप्शन है, प्रोस्पेक्टस जरूर चेकआउट करें एंड उसमें देखिए किस हिसाब से आपका फीस स्ट्रक्चर है।
किस हिसाब से आपका प्रोग्राम रन हो रहा है, क्या उसमें प्रैक्टिकल के मार्क्स दिए गए हैं, कितना आपका थ्योरी मार्क्स है, कितना असाइनमेंट मार्क्स है, हर एक प्रोग्राम वाइज आप जरूर चेकआउट करें। यहाँ पर पूरी डिटेल दी गई है, चाहे आप सर्टिफिकेट कोर्स के अंतर्गत मेरी वीडियो देख रहे हैं, चाहे डिप्लोमा कोर्स के अंतर्गत मेरी वीडियो देख रहे हैं, चाहे आप स्टूडेंट हैं B A, B S C and another professional course के अंतर्गत या फिर आप मास्टर कोर्सेज के अंतर्गत हैं, तो मास्टर कोर्सेज की भी, डिप्लोमा कोर्सेज की भी, सर्टिफिकेट कोर्सेज की भी और नीचे लिंक इन डिस्क्रिप्शन दे रखी है, प्रॉस्पेक्टस वाइज आप जरूर चेकआउट करें किस तरीके से आपका टोटल पूर्णांक बन रहा है क्वेश्चन पेपर का, वो जरूर चेकआउट करें। नेक्स्ट मैं बात करूं सब्जेक्ट कोड MT606 के बारे में, जो कि परीक्षा आयोजित की गई थी जून 2022 में, प्रीवियस टाइम पीरियड पर, प्रीवियस ईयर में 2022 जुलाई के अंतर्गत या सितंबर और अगस्त के अंतर्गत ये परीक्षा आयोजित की गई थी, जिसमें कि टोटल मार्क्स आपका पूर्णांक था। अभ्यर्थी के द्वारा मेन परीक्षा दिया गया था। नाउ अभी अभ्यर्थी के इस सब्जेक्ट के अंतर्गत बैक परीक्षा फॉर्म फिल करा, उसके बाद कैंडिडेट ने आज की डेट में परीक्षा में पार्टिसिपेट करा और अपनी परीक्षा दी, जिसके अंतर्गत MT606 subject code के अंतर्गत अभ्यर्थी को 35 मार्क्स का पूर्णांक देखने को मिला। ऑल राइट, फोर्थ सेमेस्टर है, एग्जामिनेशन दिसंबर 2022, आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हैं। सब्जेक्ट कोड संबंधित 2 आवर्स का एग्जामिनेशन पैटर्न रहा, जिसमें कि आपका सेक्शन की बात करूं तो this paper of 35 marks divided into two section, section A and section B में डिवाइड किए गए थे। सेक्शन ए बताया गया है कि सेक्शन ए से 5 लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन, तो सेक्शन ए से बताया गया है कि लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन आपका nine and half marks each learner are required to answer any 2 question, तो आपका 19 मार्क्स इस तरीके से सेक्शन ए में बनेगा। ये मैं बात करूं डिपार्टमेंट ऑफ मैथ्स प्रीवियस जिनका ओल्ड कोर्स पैटर्न है, और सेक्शन बी में आपके पास टोटल 16 मार्क्स का सेक्शन बी के अंतर्गत आपको चार, यानी 8 क्वेश्चन में से 4 क्वेश्चन अटैम्प्ट करने हैं, जिसमें कि आपका कवर करता है 16 मार्क्स। ऑल राइट, इस तरीके से आपका MT606 के अंतर्गत आपका 35 मार्क्स का ओल्ड कोर्स पैटर्न के अंतर्गत पूर्णांक आपको देखने को मिला। बाकी जो साइंस विभाग के अंतर्गत करंट पैटर्न फॉलो हो रहा है वो स्क्रीन पर दिया गया है, जिसे आप चेकआउट कर सकते हैं। प्रॉस्पेक्टस जरूर चेकआउट करें, प्रॉस्पेक्टस के अकॉर्डिंग ही आपका सिलेबस और पैटर्न रखा गया विश्वविद्यालय के अंतर्गत जो करंट फॉलो हो रहा है। ऑल राइट, बाकी यहाँ पर आपके कोर्स डिवाइड किए गए हैं आपके डिपार्टमेंट वाइज। आप अपने डिपार्टमेंट से इस संबंध में अगर आपकी फर्दर क्वेश्चन है तो जरूर क्वेश्चन करें।
आज की इस वीडियो के अंतर्गत इतना ही, मिलते हैं जल्द आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए चैनल पर बने रहें। मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में पास में बने नोटिफिकेशन बेल आइकन को जरूर हिट करें। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।